कोरोना वाइरिस की वज़े से अभी कई शहरों में लोगडाउन तो अधितर जगों में नाइट कर्फ्यू लगा हुआ है साथी कोरोना वाइरिस के बरते प्रकोप के बीच कई आयोजन रत कर दिये जगए है इसके अलावा भी कई अन्य कारणों की वज़े से लोग अपने ट्रावलिंग के प्लान में बदलाव कर रहे हैं कहीं जाने के लिए अपने टिकेट बुक करवा चुके लोग अपने प्रोग्राम में बदलाव के बाद से परिशान हैं दरसल कई लोगों ने अपने घूमने या कही जाने के प्लान में बदलाफ कर लिया है इसकी वज़े से उन्हें अपने टिक्टो को कैंसल या रिशेजूल कराना पड़ रहा है ऐसे में स्पाइस जेट ने अपने ग्राहकों के लिए ओफर पेश किया है इस ओफर के जरिये उन लोगों को फाइदा मिल सकता है जिन्होंने कही जाने का प्लान चेंज किया है साथ ही अब उन्हें अपनी फ्लाइट की टिकेट बदलनी है या आगे के लिए रिशेजूल करनी पड़ रही है ऐसे में अगर आपने भी स्पाइज जेट की कोई टिकेट बुक करवाई है और आपने अपना प्लान चेंज किया है तो आपके लिए यह अच्छी खबर है ऐसे में आप इस ओफर के जरी रिशेजूल के फीस से बच सकते हैं और अपनी फ्लाइट की तारीख बदल सकते हैं जानते हैं क्या है ओफर इसका कब तक फाइदा उठा जा सकता है और किन लोगों को इसका फाइदा हो सकता है यह offer उन लोगों के लिए है जिन्होंने पहले टिकेट बुक करवा रखा था और अब वो किसी खास वजह से अपने schedule चेंज कराना चाहते हैं ऐसे में आप इस offer का फाइदा उठा सकते हैं इस offer में अगर आप तैस समय में फ्लाइट टिकेट को रिशेजूल करा रहे हैं तो आपको कोई भी चेंज फीस नहीं देनी होगी ऐसे में आप निश्चित समय में बिना कोई फीस दिये अपने टिकेट की तारीक चेंज कर सकते हैं और इसे आगे के लिए बढ़ा सकते हैं इस offer का फाइदा आप 17 एप्रेल से 10 माई 2021 के बीच उठा सकते हैं इस अबधी में आप 17 माई से 15 माई 2021 तक की फ्लाइट में बदलाव कर सकते हैं ऐसे में 17 एप्रेल से 10 माई के बीच में 17 एप्रेल से 15 माई के बीच के ट्रैवल टाइम में बदलाव किया जा सकता है स्पाइस जेट ने अपने ग्राहकों को मेल के जरीए इसकी जानकारी दी है स्पाइस जेट ने कोरुना काल में चल रही अपनी फ्लाइट में यात्रियों की सुरक्षा के लिए खास इंतजाम किये है इसी क्रम में एरलाइन्स ने स्टेट ओफ द आर्ट एर सर्कूलेशन का इंतजाम किया है जिससे एर आगे से पीछे जाने की बजाए नीचे जाती है जिससे हवा में मौझूद बैक्टेरिया यात्रियों तक नहीं पहुचते हैं इसके अलावा एरलाइन्स में हैपा फिल्टर्स का इस्तिमाल किया जा रहा है इससे एर क्लीन रहती है और यात्री सुरक्षित रहते हैं इसके अलावा फ्लाइट में सेनेटाइजिंग प्रोसेस का काम किया जा रहा है और क्रू को सभी सेफटी किट दिया जा रहा है जिससे की यात्रियों को कोई दिक्केत नहीं हो